नमस्कार किसान भाइयों, आपका अपना ही चैनल Village Kisan में आप सभी का स्वागत है। मैं आपका दोस्त संतोष। टमाटर की खेती कैसे किया जाता है वो आप इस video में देखेंगे। टमाटर की खेती करने के लिए ज़मीन को पहले जुताई कुराई करके भुरभुरी मिट्टी कर लेना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो इस तरीक़ा से भुरभुरी मिट्टी करके बारीकी से बना ले और पूरे समतल कर दे हेंगा लगा करके। और ध्यान रहे, अगर आप क्यारी बाई क्यारी लगाना चाहते खे, खेती करना चाहते तो इस तरीक़ा से कर ले। और ध्यान रखें कि बारिश के पानी इकट्ठा ना हो पाए, उस तरीके से अपना मेड को बनाए और क्यारी बनाए ताकि बारिश के पानी इसमें निकल जाए। और सिंचाई करने के लिए अपने पानी को क्यारी बाई क्यारी डालने के लिए उसमें एक पैन बना दे ताकि दोनों साइड से पानी उसमें उचित पानी जितना ज़रूरत है उतना पहुंच पाए। टमाटर की खेती करने के लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत होता है जलवायु की कि कितना होना चाहिए और कैसा होना चाहिए, पीएच मान क्या होना चाहिए। तो पीएच मान इसका जो साढ़े पाँच से साढ़े छः तक होना चाहिए। और टेम्परेचर के बात करें तो दस डिग्री सेल्सियस से लेकर के और पैंतीस डिग्री सेल्सियस तक टमाटर की खेती किया जाता है। और इसका अच्छा टेम्परेचर जो होता है वो बीस से पच्चीस डिग्री सेल्सियस तक जो होता है टेम्परेचर, तो उसमें अच्छा पैदावार और अच्छे से विकास टमाटर कर पाता है। तो देख ले। और इसको लगाने का, जैसे आप टमाटर का सेलिंग ज़्यादा हो गया है तो हर महीने टमाटर मिलने लगा, तो साल में इसको पहले दो बार लगाया जाता था, अब तीन बार करके भी किसान भाइयों इसका खेती उपज कर रहे हैं। तो देख ले कि किस तरीके से मौसम के हिसाब से टेम्परेचर अगर कम है तो वहाँ पर तीन बार भी साल में इसका फसल ले सकते हैं। वैसे इसका फरवरी मार्च के महीने में पहला फसल लगता है और जून में भी इसका फसल जो है वो लगाया जाता है। जिस जगह पर ठंडा का मौसम होता है वहाँ पर आप बराबर टमाटर की खेती कर सकते हैं। और किसान भाइयों, इस टमाटर में रोग एक लगता है जो सिकुड़न वाला होता है। आप देखेंगे कि व्हाइट कीड़ा जो होता है दो पंखों वाली, वो बैठ करके पत्ते के ऊपर वो उसका रस जो है वो चूसने लगता है और पत्ता जो है सुकूर करके छोटा सा होता है, टेढ़ा मेढ़ा पत्ता हो जाता है। और दूसरा जो होता है कीड़ा एक लग जाता है टमाटर के अंदर, जो टमाटर के अंदर छेद कर देता है। आधे कीड़ा जो होता है अंदर होता है और उसका आधे हिस्सा कीड़ा का बाहर होता है। तो उस सबको मारने के लिए आपको स्प्रे करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप कीटनाशक का यूज कर सकते हैं। जो कीटनाशक दवा मार्केट से अच्छे अच्छे मिलता है वो ले करके दो लीटर पानी में एक एम एल डाल करके उस हिसाब से देख ले कि आपके पास कितना एकड़ ज़मीन है, उस हिसाब से दवा का इस्तेमाल करें। और सभी पेड़े को ऊपर जो होता है, पौधे जो होता है पेड़ वो टमाटर का, वो सभी को ऊपर छिड़काव कर दे और अच्छी से गहाबोर करके छिड़काव करे, तर बदर कर दे पूरे नीचे से ऊपर तक, फल से लेकर के पत्तियां जितने शाखा होता है सभी पर छिड़काव करे। और चल चल करके जितने भी आपके पास खेत में झाड़ी है वो सभी को छिड़काव करें।
और किसान भाइयों, जिस समय ये रोग पकड़ता है कीड़ा वाला, उस समय पहले एक दो जो पेड़ पौधा होता है उसी में पकड़ता है, सारे झाड़ियों में नहीं पकड़ता है। तो देखें कि पहले जब एक दो में पकड़ रहा है तो आप ज़्यादातर ऐसे करें कि पेड़ को उखाड़ करके जो आपके फसल लगा हुआ है कि दूसरों में न फैले, तीसरे जो उसको अगल बगल जो होता है वो सभी को अपना चपेट में ले लेता है। तो जो ऐसे पत्ता सिकुड़ने लगे उसको अगर कम उसका संख्या है तो वहाँ से उखाड़ करके खेत से उसको बाहर फेंक सकते हैं और इतना बाहर फेंके ताकि उस पर के जो मक्खी बैठा होता है वो दोबारा से खेत में ना आ पाए। कुछ दूरी जा कर के या खेत के अंदर गड्ढा खोद करके उसको आप डाल सकते हैं। वो एक तरीके का वायरस होता है ताकि एक पेड़ से दूसरे पेड़ में फैलाता है। तो इस प्रकार से आप उसका जो है निदान कर सकते हैं और अच्छी उपज ले सकते हैं। और ज़्यादा बारिश जब होने लगता है तो बारिश में पानी का निकास करने के लिए आप इस तरीक़ा से पानी के निकास के लिए रास्ता बना दें ताकि पानी टमाटर के खेत में ज़्यादा देर तक न रुक पाए। न तो उससे होता यह है किसान भाइयों कि पा, पानी जैसे एक दिन या दो दिन तक रुक जाता है तो टमाटर का फसल जो होता है वो सूखने लगता है और सूखने के बाद वो पेड़ जो है बिल्कुल ख़राब हो जाता है दो से चार दिन में ही। और ज़्यादा टेम्परेचर भी हो रहा है तो उसको पानी देने के कोशिश करें कि टेम्परेचर अगर ज़्यादा हो गया है, जैसे 35 डिग्री से ऊपर जा रहा है टेम्परेचर, तो उसमें जल जो है उसको देना ज़रूरी हो जाता है, तो पानी देने का काम करें। नर्सरी से जब बीज लेकर के आते हैं, जिस समय रोपाई किया जाता है, रोपाई करने के डेढ़ महीने बाद इस पर फ्लावरिंग शुरू हो जाता है और फ्लावरिंग के बाद जब डेढ़ महीने और हो जाता है तो इसका हार्वेस्टिंग शुरू हो जाता है। तो तीन महीने बाद हार्वेस्टिंग इसका शुरू हो जाता है।